तो दोस्तों आभी तक आपको लग रहा होगा पर जो बड़े-बरे ट्रक होते हैं वो एक ही जग बन के तियार होते हैं लेकिन आइसा अब नहीं है अभी जो मेरे सामें जो देख रहा ट्रक को फोस न्यू ट्रक है तो हमें अधी मैं आपको ये चली आपको सामें से दिखाता हैं तो फिर इसके बारहें मैंने जो तुर्ट का जो डिरावर वाम से बात किये तो व्याम भी जो में काम होता है जो आप ज़ोर्य एक प्रेटरी में होताहिं फ्र煤्य आ drug ही श gajb इसे दूसरे फ्रेटरि में छापता आपको सबार जाए कि पिछे छेआर के नोर्य भी का ह यह देखिए आगे से भी इस ट्रॉक का यह ट्रॉक है गाइस टाटा का पने का ट्रॉक है अब यह तो ट्रॉक चाहिए आथी दूसरे प्रक्तिरी में और पूर चला से जो पीछे का डबा अथो यह बनेगा आगा आगे की ओर जो छोन का इंटिरियर होता है वो डिजाइन पूर विजन भी दिखाई दे रहा बटरॉक है यह रहा जो बैठने वाला ड्राइबर के सुट हो गया तो अचली और थोडा अबना जाते हुए रहा पीशे वाला जो आपको यह दिखाई दे रहा है वो बैटरी है चले थोड़ा हम इसके आ अंदर चलते हैं दो ट्रॉक ब प्रेख टाइम जो प्रेटरी में जाएगी जब रहा इसी के ऊपर बड़ा सा बोक्स होता है इसी पर फिट किया जागा यह देखे यह रहा इस तरह से यह पीछे का अची भीव है यह देखे ट्राबर साब का जो सीट है यह हो गया प्रोंस से दिखा रहे है सामने से शिट शिट शेजर बैटरी के पीछे का सरब से यह पूरे पीछे का देवगाई से यह देखे अब यह इतना है संद भी हम मुझे लिए पता बात नहीं था कि कुछ हम बहुए पहले जानते हैं मैं पहले कि मलेकर खेला रहे होगा की बोट्राक बना जाता है जो भी गारी है इसपीप पीछे को पूर तरह से बना जाता है लेकिं जब पाता करने के बार डाबर से ठीडसे का बात रहे जो चाक्ता से लेकर इंजनों के फिट किया जाता है उसके बाद इंटिरियर का काम होता है ट्रक कसा जाने से लेकर पेंटोर का काम दूसरे फ्रेक्टरी में काम होता है आप देख सकते हैं आप इंट्रावर से बैटरी फिट कर रहे हैं यह जो इंजनों के थी होता है सबसाइ तो देख लेगे खाराओं कि यह देखे सामने से, तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक न्यू वीडियो में तब तक खिलिए भाएं